नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel uniquely SPS पर। तो दोस्तों देखिए, आज बहुत ही खूबसूरत सा ये रेड कलर का मैं पौधा लेकर आया हूँ। इसका नाम है Euphorbia trigona rubra, है ना। तो दोस्तों बहुत ही खूबसूरत है। देखिए ये एक्चुअली एक टाइप का कैक्टस है और इसको ट्राइगोना इसलिए क्योंकि आप देखेंगे ये ट्रायंगुलर है, इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो ट्रायंगुलर है। तो जनरली जो आपने पौधे देखे होंगे वो गोल होते हैं, ये इस ये ट्रायंगुलर है। तो बहुत ही सुंदर है इसका रुबरा कलर, क्योंकि ये रूबी कलर का है, हल्का हल्का मैरून कलर का हो जाता है। इस पर छोटी छोटी लीव्स आती हैं और पूरे बॉडी पे इस पर छोटे छोटे कांटे हैं दोस्तों। तो बहुत ही रफ टफ प्लांट है, क्योंकि ये Euphorbia फैमिली से है, इसलिए इसके अंदर एक सैप निकलता है जब ये टूटता है या इसको तोड़ते हैं। ये मैंने एक टेराकोटा का छोटा सा प्लांटर लिया है, ये मैंने सॉइल मिक्सचर लिया है। जो सॉइल मिक्सचर है उसमें 50% सैंड है और 50% बाकी हमारा गोबर खाद और नॉर्मल जो गार्डन सॉइल होती है वो है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। ये देखिए, सबसे पहले हम इसके अंदर मिट्टी डालते हैं। हमारा जो ये प्लांटर है टेराकोटा का इसलिए लिया है ताकि जो एक्सेस पानी है ये वो एब्जॉर्ब कर ले। इसको मिट्टी को हम थोड़ा सा अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे, जो वेस्ट मटेरियल है उसको रिमूव कर देंगे। और ये प्लांट दोस्तों आप इसको इंडोर भी रख सकते हैं, आउटडोर भी। बाकी बेस्ट ये रहता है कि इसको इनडायरेक्ट सनलाइट मिलते रहे। तो देखिए दोस्तों, धीरे से हम लोग क्या करेंगे, इसका जो पॉली बैग है ये इसको रिमूव करेंगे। नर्सरी से दोस्तों मैं इसको हंड्रेड रुपीज़ का लेकर आया हूँ और काफ़ी अच्छी हाइट है इसकी। थोड़ी सी एक्सेस जो मिट्टी है हम इसमें से रिमूव करेंगे। बहुत ही छोटी छोटी रूट्स होती हैं इसकी, ज़्यादा डेवलप्ड रूट्स नहीं होती और बहुत ही अच्छा लगता है दिखने में। और सर्दियों में ज़्यादातर इसका जो कलर है बिल्कुल मैरून हो जाता है, पिंक पिंक, तो दिखने में बहुत सुंदर लगता है। मैं एक्चुअली इसलिए इसलिए लेकर आया था ताकि मैं अपने जो मेरा बालकनी गार्डन है उसके अंदर इसको लग रख सकूँ। तो ओवरऑल जो मेरे छोटे पौधे हैं उनके बीच में एक हाइट वाला पौधा थोड़ा यूनिक लगता है, अच्छा लगता है दिखने में। तो दोस्तों देखिए ये सारी रूट्स अब इसके निकलनी शुरू हो गई हैं। ज़्यादा डिस्टर्ब करे बगैर रूट्स को हम लोग इसको ये आठ इंच का जो मेरा प्लांटर है इसके अंदर हम रख देंगे। अच्छे से प्रेस कर देंगे इसको नीचे और जितनी भी बची हुई मिट्टी है इसको हम चारों तरफ इसके डाल देंगे। ध्यान रखना है हमें कि पौधा बिल्कुल सीधा रहे, अगर टेढ़ा हो जाता है तो दिखने में सुंदर नहीं लगेगा ये।
पीछे जो आप पौधा देख सकते हैं, ये हमारा वो है, कार्डबोर्ड पाम है। बहुत स्लो ग्रोथ होती है इसकी। पिछले ये छः महीने से एज it is है, तीन इसकी पत्तियाँ हैं। तो दोस्तों ये देखिए मैंने ऑलमोस्ट इसमें मिट्टी डाल दी है और मैं इसको जेंटली प्रेस करूँगा ताकि पौधा गिरे ना पानी देने के बाद। बहुत रफ टफ प्लांट होता है दोस्तों, ये ज़्यादा केयर की रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई फर्टिलाइज़र रिक्वायर्ड नहीं होता, बस कभी कभार आप इसको पानी दे सकते हैं, ज़्यादा जब मिट्टी सूख जाती है तो। तो अगर आपने इसकी कटिंग लगानी है तो आप इसकी छोटी सी कटिंग लाकर उसको दो तीन दिन सुखा दीजिए ताकि उसका जितना भी सैप है वो पूरा बिल्कुल अच्छे से सूख जाए। अगर आप उसको सैप को नहीं सुखाएंगे तो फंगल इन्फेक्शन डेवलप हो सकता है, जिससे कि आपकी कटिंग गल जाएगी। तो बेटर ये है कि आप इसको, इसकी जो कटिंग है उसको दो तीन दिन सुखा लीजिए, उसके बाद आप सिंपल कोकोपीट के अंदर आप इसको डाल के रख दीजिए, अपने आप रूट डेवलप हो जाएंगी। रूट डेवलप होने के बाद आप इसको रिपोर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये मैंने अपना पौधा है, इसको अच्छे से रिपोर्ट कर दिया है। इसमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती हमें। फिफ्टी परसेंट आप सैंड लीजिए, फिफ्टी परसेंट बाकी चीज़ें लीजिए, जो गार्डन सॉइल वगैरह है, तो बहुत अच्छे से आपका प्लांट ये ग्रो करेगा। देखिए मैंने अच्छे से इसको प्रेस कर दिया दोस्तों। तो दोस्तों कोई भी अगर आप लोगों की क्वेरीज होती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, हम रिजॉल्व करेंगे आपकी क्वेरीज़ को। फीडबैक देते रहिए दोस्तों अपना, ताकि हमें भी पता लगे कि हम कैसे अपने चैनल को इम्प्रूव करें दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, ये मेरा जो गार्डन है, बालकनी गार्डन, उसके बीच में मैं इसको रखूँगा। ये देखिए बिल्कुल धीरे से मैंने इसको बीच में रख दिया है ताकि थोड़ा सा एक अच्छा लुक आए कि भाई मेरा गार्डन में कुछ हाइटेड प्लांट होते हैं ना, एकदम हाईलाइट होते हो जाते हैं वो, तो ऐसे थोड़े अच्छे लगते हैं। बाकी सब शॉर्ट हैं, हाइट में ज़्यादा नहीं है। ये ही एक ऐसा पौधा है जो कि लेंथ में काफ़ी ज़्यादा लंबा है। ये देखिए तो दोस्तों कमेंट करें, बताइए कैसा लगा हमारा ये वीडियो। अब हम इसमें धीरे से पानी डाल देंगे और मैं आप लोगों के साथ कॉन्टीन्यूसली शेयर करता रहूँगा मेरे पौधों की ग्रोथ वगैरह कैसी है, कैसा क्या चल रहा है। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये पौधा, इनके सारे प्लांट्स, ये चाइनीज़ फ़ैन है एक तरफ, एक तरफ शफलेरा है, नीचे रबर प्लांट है। ये देखिए ये मेरा पूरा ओवर गार्डन है जो कि मेरा बालकनी में। Thank you दोस्तों।